असलाम लेकुम दोस्तों इस्टम में डी एचे फेस सिक्स में हूँ यह किनाल का हाउस है फोर सेल है आप इस्टम इसका फ्रेंट एक्स्टिरियर देख रहे हैं मुझे इस घर को हम देखने के लिए अंदर से भी चलते हैं इसका लॉन एरिया है इस्टम में घर की इंट्रेंस पर हैं सामने को डीविलोंगी नज़र आ रहा है लवड़ साइट पर ड्राइंग रूम एरिया स्टेर्स ती की हैं फर्स्ट फ्लोर की तरफ इसका खूबसरत सीलिंग बर्क है वुड़ बर्क यूज़ हुआ है आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है अगर वीडियो पसंद है तो इसको शेर जरूर करें लाइक करें और इस घर को परिचेस करने से पहले एक दफ़ा विजिट जरूर करें इसका पॉड़र रूम है फ्रेंड मेरे गलास है इसका ट्राइंड डूम एरिया राइट साट पर वाल पेपर यूज़ ही है इसका सेलिंग वर्क है वाडन फ्लोरिंग है राइट साट पर इनो ने डाइनिंग रूम एरिया दिया है विंडर्स दे गई है वेंटिलेशन के लिए इस पर भी वाल पेपर कर यूज़ है और इसकी सीलिंग में वूडन जूज़ हुए है इसका किचन अरिया है इसमें भी फूल केबिट्स दी गई है इसमें फ्रेज और वन अल इंपोर्टेट अक्सेसरीज इंस्टोर्डन है पेले से इसका डिटी किचन है स्मॉल किचन दोर दिया गया है बार जाने के लिए इसके टीव लाँच की तरफ आते हैं स्पेशियस टेवी लाँच एरिया है सामने आपको इसका मेडिया वाल नजर आ रहा है इसका खुब्सूरत सेलिंग वरक है इसमें विंडर्स भी दी गई है वेंटिलेशन के लिए इसका मेडिया वाल एरिया इसके मास्टर बेट के दिरुप चलते हैं लेट्ट साइट पे इसका मास्टर बेट्रूम दिया गया सबसे पहले विंडर्स हैं बुटन फ्लोरिंग दी गई है ये इसका सेलिंग वरक है घुपसुरों डिजाइन किया हुआ एसी इंस्टॉल्ड है तमाम रूम्स में अटैज बाद सबसे पहले एंट्रेंस पे इन होने हैं कैबिनेट्स दी हैं स्टोरेज के लिए ये इसका सेलिंग डिजाइन है लिफ्ट साइट पे वैनिटी दी गई है इसका फ्रेंड मीर डिजाइन सेकंड पे इन होने इसका शावर के बिन दी है रेंड शावर इंस्टोर्ड एंस में भी जेक वजी दिया हुए और वार मॉंटेट् सेकंड बेट्रूम डाउंड फ्लोर सामने विंड्योस दी गई है इसकी फ्रस्ट में बुड़न फ्लोरिंग के इसमें टाइड जो दी है इसका सिलिंड वर्क है इसमें भी इसमें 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 इंस्टॉल्ड है अटैच बात है लिप साइड पर वाल मॉंटेड अबीसी दी है शावर कैबिन है इसमें भी रेंज शावर इंस्टॉल्ड है इसकी वैनिटी फ्रांट मिर्र ग्लास ये इसका कैबिलेट्स दी गई है फ्रस्ट लोर की दरह चलते हैं इसमें ग्रेड नाइट का यूज हुआ है स्टेर्स में राइट सेट पे इसके वोडन चूज हुआ है साथ मिरर इसका फर्स्ट लोर का व्यू है सबसे पहले हम लेफ्ट सेट चलते हैं इसका टेवी लाँच एरिया देखते है राइट पे इसके बार्वी क्यू एरिया दिया गया है इसका बार्वी क्यू एरिया आप इसका टेवी लाँच है स्मॉल किचन भी दिया गया इसमें इसका मीडिया वाल है बैक पे इसके वाल पेपर यूज है इसका सीलिंग डिजाइन है इसका स्मॉल किचन नीचे भी केविनिट्स दी गई है फर्स बेट्रूम फर्स फ्लोर राइट पे विंडोस दी गई है जो ओपन एरिया इसका इसका सीलिंग डिजाइन है इसका सीलिंग डिजाइन है अटेज़ पाथ है लेट्ट साइट पे सबसे बहले शाहों के बना है इसका शावर रिंग शावर इसका सीलिंग डिजाइन है राइट पे इसका कैबिनेट्स दी गई है स्टोइज के लिए इसका इसका सीलिंग डिजाइन के लिए इसका सीलिंग डिजाइन है इसकेंड बेड्रूम है फर्स फ्लोर लेट्स साइट पे वाल पेपर कर यूज हुआ है यह इसका सीलिंग डिजाइन है सामने इसके विंडोस दी गई है विंटिलेशन के लिए लोरिंट टाइल इकल फ्रेंट पे इसके वैनिटी दी गई है इसके फ्रेंड मिरर है लेफ्ट साइट पे इसके कैबिनेट्स दी गई है इसका शावर के बिन इसने भी रेंज शावर इंस्टोर्ड है इसके वाल मांटे डिव्यूसी इसकी टायल का कमेरा थर्ड बेडरूम की तरफ चलते है राइट शावर पे स्मॉल स्टोर दिया गया सामने इसका टेरिस है इसका मास्टर करड़ दागी है बुडन फ्लोरिंग दी गई है इसका फॉल पेपर यूज हुआ हुआ है इसका सीलिंग डिजाइन है इसका टेरिस का व्यू भी इसमें से हमें अधर आता है अटेश बाद दिया गया है लेट साइड पे जेकोजी दी गई है इसकी वैनिटी, फ्रेंट ग्लास, इसके विंडोस दी गई है यह डोल इसकी कैबिनिट्स है यह इसका सीलिंग डिजाइन है, इसमें भी बुलन का काम हुए और लेट पे हैं इसका शावर के बंदिया गया है आपने मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है और कमेंट जरूर करना है अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आती है और इसको जरूर देखें अगर आप केनाल का घर डियेच्च में पर्चेस करना चाहते हैं प्राइब समय प्राइब